नमस्कार। StorywithNeety में आप सबका स्वागत है। आज की कहानी जो मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ, उसका नाम है राखी। तो आइए सुनते हैं इस कहानी को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। राधा बहुत ही सुंदर और स्वभाव की अच्छी लड़की थी। उसका इस दुनिया में उसके बड़े भाई के अलावा और कोई नहीं था। भाई ही उसकी माता थी और पिता भी। इन दोनों भाई बहन को इनके माता पिता बचपन में ही छोड़ गए थे। माता का किसी बीमारी के चलते देहांत हो गया था और पिता को गाँव के जिम्मेदार ने मरवा दिया था। मार तो वो इन बच्चों को भी देता, पर जमींदार की पत्नी ने इन बच्चों को अपने पापी पति से बचा लिया था। दरअसल जमींदार की पत्नी को कोई संतान नहीं थी, सो उसे सभी बच्चों से लगाव था। एक तो स्त्री ऊपर से बांझ। बच्चे के प्यार के लिए तरसती आँखों के सामने कैसे किसी बच्चे का बुरा हो सकता था। बात करें अगर जमींदार की, तो उसने राधा के पिता को इसलिए मरवा दिया क्योंकि राधा के पिता ने जमींदार को गाँव की लड़कियों के साथ बदतमीजी करने से रोका था और इसी का बदला जमींदार उसको और उसके बेटे को मारकर लेना चाहता था। रही बात राधा की, तो वो उसे तब तक अपने पास रखता जब तक वह जवान न हो जाती, और जवान होने पर वह राधा के साथ भी वही करता जो उसने बाकी लड़कियों के साथ किया था। जमींदार की पत्नी को अपने नालायक पति की हरकतों का पता था, इसलिए उसने किसी तरह बच्चों को छुपाकर दूर भेज दिया, साथ ही कुछ आर्थिक मदद भी की। दोनों भाई बहन दूर किसी और गाँव में जाकर रहने लगे और इस तरह राधा अपने भाई आकाश की बहन कम बेटी ज्यादा हो गई। समय बीतता गया और राधा की उम्र अब शादी करने योग्य हो गई। पर जब भी आकाश राधा की शादी की बात करता, राधा अक्सर यही कहकर टाल देती कि भैया मैं शादी तभी करूँगी जब आप शादी कर लोगे, आखिर कुछ दिन तो भाभी माँ के साथ मैं भी रह लूँ। राधा की जिद के आगे आके आकाश को पहले अपनी शादी करनी ही पड़ी। राधा भाभी के आने से बहुत खुश थी। वो उससे बहुत प्यार करती, हमेशा भाभी के साथ रहना, उनके बाल बनाना, घर के कामों में भी भाभी का हाथ बटाना, ये सब काम करना राधा को बहुत अच्छा लगता। धीरे धीरे राधा अपनी भाभी रजनी की परछाई बन गई। लेकिन दूसरी तरफ उसकी भाभी रजनी को राधा का हरदम उसके साथ रहना बिल्कुल भी अच्छा न लगता। आकाश के सामने तो वो राधा राधा करती रहती, पर दिल ही दिल में खुद को कोसती कि अगर मुझे पता होता कि ऐसी चिपको ननद मिलेगी तो मैं कभी इस घर में शादी ना करती। और तो और आकाश तो नींद में भी इसकी ही फिक्र करते हैं, क्या करूँ कि इससे छुटकारा मिल जाए। और यही सोचते सोचते उसने एक तरकीब निकाली।
एक दिन उसने आकाश के सामने राधा की चिंता करने का खूब दिखावा किया और बातों बातों में राधा की शादी करने की बात इस तरह से कही कि आकाश को सच में लगा कि हाँ राधा की अब शादी कर देनी चाहिए। तो फिर क्या था? राधा के लिए अच्छा लड़का ढूंढा जाने लगा। पर बहुत ढूँढने पर भी राधा के लायक कोई लड़का ही नहीं मिलता। आकाश को हर लड़के में कोई ना कोई कमी दिखती। कुछ दिन में राधा की भाभी ने राधा के लिए एक रिश्ता बताया, जो उसकी जान पहचान का था। और साथ ही आकाश को यानी अपने पति को विश्वास दिलाया कि राधा इस लड़के के साथ बहुत खुश रहेगी। तो फिर क्या था, एक महीने के अंदर शादी तय हुई और राधा हँसी खुशी घर से विदा हो गई। यूँ तो आकाश ने अपनी पूरी जमा पूंजी खर्च कर दी थी। उसने राधा को हर वो सामान दिया था जो एक पिता अपनी बेटी को देता है। आकाश ने भाई बनकर नहीं, एक पिता बनकर अपनी बहन का कन्यादान किया और उसे अपने घर से विदा किया था। इधर राधा अपने ससुराल तो गा गई थी, पर उसका मन वहाँ बिल्कुल नहीं लगता। वैसे तो ससुराल में उसे किसी चीज़ की कमी नहीं थी। माता पिता जैसे सास ससुर मिले थे, जो उसे बहू नहीं, बेटी से बढ़कर प्यार करते थे। और पति, वो तो राधा के बिना एक पल न रहता। फिर भी ना जाने क्यों राधा का मन हमेशा मायके में ही लगा रहता। इधर आकाश का भी हरदम राधा की चिंता में लगा रहना राधा की भाभी रजनी को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। जब से वो ब्याह कर इस घर में आई थी, तब से उसकी आँखों में इन दोनों भाई बहन का प्यार खटकता रहता था। पर वो चाहकर भी कुछ ना कर पाती। उसे लगा था कि शायद शादी के बाद आकाश अपनी बहन के नाम की माला जपना छोड़ देगा, पर इधर तो मामला ही उल्टा था। शादी के बाद से आकाश खाने से पहले कहता, पता नहीं राधा ने खाया कि नहीं? कुछ भी अगर घर में लाता तो कहता, अरे सुनो, ये मेरी राधा की पसंद का है। और तो और घर में जब भी कोई पकवान बनता तो कहता, लाओ इसे राधा को दे आता हूँ, उसे ये बहुत पसंद है। और इसी बहाने उसे मिल भी लूँगा जरा। इतना सुनते ही रजनी अंदर ही अंदर झुंझलाती, पर आकाश के आगे उसकी एक न चलती। उधर राधा भी आए दिन या तो अपने भाई से मिलने आ जाती या भाई बहन को मिलने खुद चला जाता। इधर अब राधा की शादी को साल हो गया था। भगवान की कृपा से उसे दो जुड़वा बच्चे पैदा हुए थे। उसके ससुराल वाले तो उसे रानी की तरह रखते, नौकर चाकरों की कमी नहीं थी। आकाश भी दो बेटियों का पिता था। दोनों परिवारों में बड़ा प्रेम था। बस नफरत और गहरी हो गई थी तो वो रजनी की। एक तो पहले से उसकी ननंद की इतनी खातिरदारी थी, अब तो दो बेटों को जन्म देकर मानो महारानी ही बन बैठी थी। रजनी अब पहले से ज़्यादा अपनी ननद से चिढ़ने लगी थी। राधा को भी अपनी भाभी की नीयत का थोड़ा बहुत तो पता था, पर उसने कभी अपने पति को भी बताना उचित नहीं समझा तो भाई से भाभी के बारे में कैसे बताती।
इधर कई दिनों से आकाश का काम नहीं चल रहा था। जिस सेठ के यहाँ वो नौकरी करता था, उसका अकारण ही स्वर्गवास हो गया था। और जब से उसके बेटे ने काम संभाला था, तब से उसने आधे से ज़्यादा नौकर निकाल दिए थे। जो नौकर निकाले गए थे, उनमें से आकाश भी था। नौकरी जाने की वजह से आकाश हमेशा दुखी रहने लगा। दुखी रहने का कारण एक और भी था। ये वही सेठ था या ये वही जमींदार था जो जिसने आकाश के पिता की हत्या करवाई थी। आकाश उसे तड़पते हुए देखना चाहता था। ऐसे आसान मौत देखकर उसका कलेजा दुखी ना होता तो और क्या होता। आकाश चाहता था या तो वो उसे खुद दंड दे या तो उसके काले कारनामों का पर्दाफाश कर उसे जेल की हवा खिलाए। पर ऐसा नहीं हुआ। नौकरी जाने की वजह से वो हर जगह नौकरी की खोज कर रहा था, पर उसे कहीं भी नौकरी नहीं मिलती। या रजनी के दिमाग में तो कुछ और ही खिचड़ी पक रही थी। वो चाहती थी कि आकाश परदेश चला जाए, ताकि उसे राधा से छुटकारा मिल सके। क्योंकि जब आकाश नहीं रहेंगे तो उसे पूछेगा कौन? और कुछ दिन में वे भी उनके साथ परदेश चली जाएगी। और अपनी इस योजना को सफल बनाने के लिए उसने आकाश को समझाया कि देखो जी, अब यहाँ गाँव में गुजारा नहीं होगा। ना तो हमारे पास खेती है, ना ही कोई और काम। तो क्यों ना परदेश चले जाएँ? वहाँ कौन सा काम की कमी है? वरना तो हम यहाँ भूखे मर जाएँगे। देखो तो हमें अपनी बेटियों का भविष्य भी तो देखना है। धीरे धीरे बड़ी हो गई हैं। आकाश कुछ देर सोचने के बाद बोला, ठीक है, मैं वहाँ चला तो जाऊँ, पर वहाँ किसी को मैं जानता तक नहीं। फिर कैसे जाऊँ? और सबसे बड़ी बात यह है कि तुम यहाँ कैसे रहोगी? इस पर रजनी बोली, अरे ना जी, आप मेरी फ़िक्र ना करें। मेरा मायका तो पास में ही है। जब कोई ज़रूरत होगी, मैं वहाँ से किसी को बुला लूँगी और नहीं तो खुद चली जाऊँगी। और रही बात परदेश में, किसी को ना जानने की तो वहाँ मेरे दूर के चाचा जी हैं, आप उनके पास चले जाना। आकाश ने कुछ सोचते हुए कहा, ठीक है, फिर मैं जाने से पहले एक बार राधा से मिलाता हूँ, वरना वह मुझे बहुत गुस्सा करेगी। इस पर रजनी बोली, अरे नहीं, अगर आप उससे मिलने गए तो बहुत दुखी होगी और उसका मन अपने ससुराल में नहीं लगेगा। अरे आपको पता ही है कि बेचारी जब भी आपसे मिलने के लिए कहती है तो कैसे उसका पति उसे ताने मारता है कि ऐसा करो तुम वहीं रह जाओ, हम लोग तुमसे मिलने खुद आ जाया करेंगे। मैं नहीं चाहती कि आपकी वजह से फिर से जमाई सा और राधा के बीच अनबन हो। आप उसकी चिंता मत करो। मैं समय आने पर उसका सब बता दूँगी और उसका हालचाल समय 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 पर आप तक चिट्ठी लिखकर पहुंचाती रहूँगी।
रजनी की बातों को सुनकर आकाश को बड़ा हौसला मिला। वो मन ही मन अपनी पत्नी की तारीफ़ कर रहा था कि उसे इतनी समझदार पत्नी मिली है, जो मेरे साथ साथ मेरे रिश्तों की भी इतनी कदर करती है। अगले दिन सुबह ही आकाश घर से विदा हो शहर पहुँचा। वहाँ वो रजनी के चाचा के पास गया। उसके चाचा का स्वभाव बहुत अच्छा था। कुछ ही दिनों में आकाश ने उनके साथ पिता और पुत्र जैसा संबंध बना लिया था। भगवान की कृपा से नौकरी भी अच्छी लग गई थी। आकाश जब भी शहर से पैसे भेजता तो चिट्ठी के ज़रिए रजनी से कहता कि मेरी बहन तक, मेरी बहन तक सारी या उसकी पसंद की चीज़ ज़रूर पहुँचा देना। पर रजनी कहाँ ऐसा करने वाली थी? वो तो सारे पैसे अपने और अपनी बेटियों पर लुटाती। आकाश की छोटी बेटी हमेशा माँ से कहती कि माँ, बुआ के लिए भी कुछ ले लो, पर वो कहाँ कुछ करने वालों में से थी। वो राधा को भी झूठे खत लिखती और आकाश को भी। राधा को इसलिए लिखती ताकि वह कहीं घर ना आ जाए और आकाश को इसलिए ताकि वह वहाँ से कमा कर पैसे भेजता रहे। कहीं ऐसा ना हो कि बहन के लिए सब काम काज छोड़कर चलाए। इसी बीच कुछ दिनों बाद रक्षाबंधन भी आ गया। राधा ने बड़ी ही हँसी खुशी से उपहार की खरीदारी की। भाई के लिए सुंदर सी राखी, भाई की पसंद की मिठाई, अपनी भतीजियों के लिए सुंदर कपड़े खिलौने और भाभी के लिए भी अच्छी सी एक राखी। वहाँ शहर में आकाश को बड़ी मुश्किल से छुट्टी मिली। उसने भी बहन के लिए खूब खरीदारी की, पर ट्रेन लेट होने की वजह से उसको आने में देर तो होनी थी। यह राधा सुबह से ही मायके पहुँच गई, पर भाई को घर ना पाकर बहुत दुखी हुई। उसने भाभी से पूछा तो पता चला कि पिछले चार महीनों से वे शहर गए हैं। राधा को ये जानकर और भी दुख हुआ कि भाई इसे बिना बताए क्यों चला गया। उसने भाभी से बड़ी शिकायत की, पर इस बार भी रजनी ने अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में उसे लगा लिया और राधा सब भूल गई। दोपहर होने पर उसने अपनी भाभी से कहा, भाभी, बच्चों को भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। इस पर रजनी ने रोते हुए कहा, अन्न का एक गाना नहीं है, जब से तेरे भैया गए हैं, उन्होंने हमारी सुध ही नहीं ली। मैं इसीलिए तुझे कुछ नहीं बताना चाहती थी। राधा ये सुन रोने लगी। राधा जो मिठाई अपने भाई के लिए लाई थी, उसी में से उसने अपने बच्चे, बच्चों और अपनी भतीजियों को भी दी। राधा अपनी भाभी से बोली, ये क्या भाभी, आपने आपने तो मुझे बिल्कुल ही पराया कर दिया। यहाँ आप सब इतनी तकलीफों में थे और वहाँ सूखी रोटी मैं खा रही थी। अच्छा ये सब छोड़ो, बताओ, भैया कब तक आएँगे? शाम तक तो आएँगे ना? अब क्योंकि आकाश ने रजनी को अपने आने की बात नहीं बताई थी, सो रजनी ने कह दिया कि शायद उन्हें छुट्टी नहीं मिली। मिली होती तो आज तो ज़रूर आते। भाई बेशक हम लोगों की खबर नहीं ली तो क्या हुआ? रजनी को पूरा यकीन था कि आकाश अभी दो तीन महीने और नहीं आने वाले, क्योंकि पिछली चिट्ठी में उसने लिखा था कि उसका मालिक उसे इतनी जल्दी छुट्टी नहीं देगा।
इतना कहकर रजनी अपने काम में लग गई। राधा से रहा नहीं गया। उसने भाभी से कहा, भाभी आओ, अच्छी मुहूर्त में आपकी ही राखी बांधूं। और इन लड़कियों से भी कहो, अपने भाइयों की राखी बांधे। रजनी नहीं चाहती थी कि राधा वहाँ एक पल भी रुके। उसने अपनी लड़कियों को कहा कि तुम भी बुआ के लड़कों को, यानी अपने भाइयों को राखी बांधो। इधर राधा ने बड़े प्यार से भाभी की कलाई में, भाभी की कलाई तो बांधी ही, भाई की भी राखी बाँध दी। राखी बांधने के बाद राधा ने अपने बटुए से कुछ पैसे निकाले और बाज़ार चली गई। उसने घर के लिए राशन, दूध, सब्ज़ी और भी बहुत कुछ लिया। आते वक्त बच्चों के लिए आम भी खरीदे। घर पहुंचकर वो आवाज़ लगाना ही चाहती थी कि तभी उसने अंदर से कुछ आवाज़ें सुनी। अरे जिसलिए मैंने इतना नाटक किया कि ये ग्रहण मेरी ज़िंदगी से चला जाए, इस महारानी को तो देवी बनना है। अरे लाने दो इसे खाने का सामान, मैं तो बनाने से रही। री बड़की, ला जल्दी से मेरे सिर पर कोई कपड़ा बाँध दे। वो आए तो कह देना, मेरी तबीयत नहीं ठीक। चलो मर मर कर महारानी के लिए पकवान बनाओ। इतना सुनते ही तो मानो राधा के दिमाग ने काम करना ही बंद कर दिया। उसकी आँखों से झरझर आँसू बहे जा रहे थे। वो चुपचाप अंदर गई और भाभी के पास आकर बोली अच्छा भाभी, ये कुछ सामान लाई थी। आप बनाकर खा लेना और बच्चों को भी खिला देना। अब मैं चलती हूँ। वो क्या है, घर पर दीदी भी आई होंगी, उनसे मिल लूँगी, फिर पता नहीं कब आए। इतना कहकर राधा ने बच्चों को प्यार किया और भाभी को नमस्ते कह विदा हुई। जाते वक्त रजनी ने राधा को एक बार भी नहीं रोका। जाते वक्त रजनी ने राधा को एक बार भी नहीं रोका। राधा के बच्चों को बहुत तेज भूख लगी थी। भूख तो राधा को भी लगी थी, पर जो कुछ उसने सुना, उसके, उससे उसकी भूख मर गई। राधा ने बच्चों को रास्ते में हलवाई की दुकान पर कुछ मिठाइयाँ और समोसे खिलाए, पर कुछ चाहते हुए भी कुछ ना खा पाई। बार बार उसके दिमाग में भाभी की वही बातें गूंज रही थी। इधर जब आधी रात को राधा घर पहुँची, वो भी अकेले तो उसके सास ससुर और पति ने उसे बहुत ताने दिए। कहते हैं पत्नी और पति के बीच कोई बात नहीं छिपती, पर एक मायके में हुआ बुरा व्यवहार ही है जो कोई भी पत्नी अपने पति तक को नहीं बताती। सो राधा ने वही बहाना यहाँ भी मारा कि उसे दीदी से मिलना था, वरना वो कल चली जाती। और वैसे भी भैया तो थे नहीं। इधर राधा के जाने के दो घंटे बाद ही आकाश घर आ गया था। आकाश को देखकर रजनी और उसके बच्चे बहुत खुश हुए, लेकिन आकाश की आँखें जिसे ढूंढ रही थी, वो आकाश को कहीं नज़र नहीं आई। आकाश ने जब रजनी से पूछा तो उसे फिर कोई राम कहानी सुना डाली, जिस पर पहली बार आकाश को यकीन नहीं हुआ। आकाश को पता था कि चाहे हो, जो हो जाए, राधा रात तक उसका इंतज़ार करती।
शक होने पर उसने अपने दोनों बेटियों को चुपके से बुलाकर पूछा। तो जाकर असलियत का पता चला। आकाश की छोटी बेटी ने अपने पिता को माँ की सभी करतूतों के बारे में बता दिया। आकाश ने सब कुछ जानने के बाद भी चुप्पी बनाई रखी। दो तीन दिन बाद आकाश हाँफता हुआ घर पहुँचा। वो बहुत डरा हुआ था। रजनी ने जब उसकी हालत देखी तो कारण जानने के लिए व्याकुल हो उठी। पर डर के मारे आकाश की आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। रजनी जल्दी से अंदर गई और पानी का गिलास ले आई। आकाश ने पानी पिया और बोला, तुम्हें क्या बताऊँ, राधा के गाँव में आग लग गई थी, जिसमें राधा का घर भी जल गया। अभी भी मुझे खबर मिली, तुम जल्दी से सामान बाँध दो, बिस्तर, अनाज, कपड़े और हाँ जो पैसे मैंने तुम्हें दिए थे, वो भी। अब तो मानो रजनी का कलेजा बाहर आने को था। आज वो कौन सा बहाना बनाए, उसे कुछ सूझ ही नहीं रहा था। आखिर वो आकाश पर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। उसने कहा अच्छा अच्छा तो ठीक है, दे आओ उसे सब कुछ। हम यहाँ भूखे मरे, पर तुम्हें क्या? क्या उनके और रिश्तेदार नहीं है जो तुम्हें ही पड़ी है? और वैसे भी राधा को नहीं पता कि तुम गाँव आए हो। इसलिए खबरदार, जो कुछ भी देने की सोचे हो, बहुत हुआ। मेरी भी दो बेटियाँ हैं, इनका भी भविष्य तो देखना है। चुप करके घर पे बैठ जाओ, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इतना सुनने की देर थी कि आकाश ने एक ज़ोर सा थप्पड़ रानी रजनी के मुँह पर जड़ दिया और कहा कि, अरे उल्टा मैं ना तेरी सच्चाई जान पाया? मुझे नहीं पता था कि तू एक नागिन है। अरे मेरी बहन मुसीबत में है और तुझे लालच ने जकड़ा है। ठीक है, मैं खुद ही सामान बाँध लेता हूँ। इतना कहकर जैसे ही आकाश सामान बांधने लगा, रजनी उसके सामने आकर खड़ी हो गई और बोली, जी मैं कहती हूँ रुक जाओ, तुम्हें तुम्हारी बच्चियों की कसम। आकाश ये सुनकर विवश हो गया। वो चाहकर भी अपनी बहन की मदद नहीं कर सका। इसका गम उसे दिन रात कचोटता रहता। कुछ दिन बाद दोपहर के समय रजनी जब अपनी बेटियों के साथ बैठी भोजन कर रही थी, तभी रजनी के मायके से एक आदमी ये खबर लाया कि उसके गाँव में, यानी उसके मायके में महामारी फैली जा रही है। गाँव से कोई आदमी बाहर नहीं जा सकता, और तो और ना कोई काम पर जाता है, ना ही खाने पीने का सामान लाने बाज़ार। सिर्फ़ मुझे भेजा गया है ताकि मैं गाँव के सभी लोगों के रिश्तेदारों को इतला कर सकूँ, ताकि उन्हें कुछ मदद मिल सके। आप भी अपने मायके वालों की मदद कर सकती हैं, पर आपको वहाँ जाना नहीं है, वरना यह महामारी किसी को भी लग सकती है। जो भी मदद करनी हो आप मुझे दे दें, या अगर मुझ पर नहीं विश्वास तो आप अपने किसी खास को गाँव के बाहर तक भेज सकते हैं।
रजनी ने तुरंत अपने परोसी हुई थाली हटा दी और लगी सामान बांधने। सब ज़रूरी सामान के साथ उसने कुछ नगद राशि भी निकाली और उस आदमी को वो पैसे देकर बोली, भैया, आप इसे चुपके से दे देना। हाय, जल्दी ही मैं हाल खबर लेने आऊँगी। वो आदमी सब सामान और नकदी ले वहाँ से चला गया। इधर कुछ दिन बाद रजनी को ख्याल आया कि उसे अपने मायके जाना चाहिए। देखे तो मायकों में, मायके में सब सही हुआ या नहीं। अगली सुबह वो आकाश को बताकर मायके के लिए निकल गई। मायके पहुंचकर उसने देखा कि सब बड़ी हँसी खुशी बैठे बतिया रहे थे। उसकी भाभियाँ रसोई में पकवान बनाने में लगी थी। भतीजे भतीजी खेल रहे थे। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि कोई बीमार भी था। अब तो उसका माथा ठनका। वो दरवाजे की डोरी पर अपना माथा पकड़कर बैठ गई। घर वालों ने जब उसे ऐसे बैठे देखा तो हैरान हो पूछने लगे कि, बेटा तुम कब आई और तुम्हें क्या हुआ जो ऐसे माथा पकड़कर बैठी हो? रजनी ने सारी राम कहानी अपने मायके वालों को बता डाली। तब मायके वालों ने बताया कि यहाँ तो सब ठीक है, ज़रूर तुम्हें किसी ने ठगा है। रजनी का अपने मायके में एक पल को भी नहीं दिल लगा, वो किसी तरह घर पहुँची। इधर आकाश शहर वापस जाने की तैयारी कर रहा था। रजनी के घर पहुँचने पर उसने कहा, मैं कल सुबह ही शहर के लिए जा रहा हूँ, तुम जल्दी से मेरा सारा सामान बाँध दो। और हाँ इतनी देर लगा दी तुम तुम तो घंटे दो घंटे में आने वाली थी, तुमने तो शाम ही कर दी। आकाश बोले जा रहा था, पर रजनी उसकी बातों का कोई जवाब ही नहीं दे रही थी। रजनी का मुँह लटका देख आकाश ने आखिर पूछ ही लिया, क्या बात है, पिछले कई दिनों से मैं देख रहा हूँ तुम बहुत परेशान हो। अब रजनी से रहा ना गया, उसने अपनी ठगने वाली सारी बात आकाश को बता डाली। आकाश ये सुन बड़ी ज़ोर से हंसा। रजनी ने जब उसके हंसने का कारण पूछा तो उसने कहा, क्यों रजनी, जब तुम्हें तुम्हारे मायके की मुसीबत का पता चला तो तुमने ये भी जानना ज़रूरी नहीं समझा कि वो आदमी झूठ बोल रहा था या सच। तुमने घर का साम, सारा सामान उसे दे दिया। चलो पछताओ मत, उसे जहाँ पहुँचना था वह पहुँच गया। जैसी करनी वैसी भरनी। रजनी रोई जा रही थी और कह रही थी, तुमको हँसी आ रही है? अचानक उसकी छोटी बेटी भी आकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। इस पर रजनी ने उसे भी डांटा और कहा कि तुझे बड़ी हँसी आ रही है, ठहर जा, तुझे तो मैं बताती हूँ। इस बात पर वो बोली, अरे अम्मा मेरी बात तो सुनो, वो जो आदमी आया था और जो झूठ बोलकर तुम्हें ठग ले गया वह कोई और नहीं, पिताजी थे। मैंने इनको वो नकली दाढ़ी और मूछ लगाते देखा था। रजनी को तो जैसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। वो हकपकाई से आकाश से पूछने लगी, क्या जो ये सच बोल रही है सच है? अगर हाँ तो तुमने सारे सामान का क्या किया? इस पर आकाश ने फिर वही कहा, मैंने कहा तो वो अपनी सही जगह पर पहुँच गया है। रजनी ने कहा, मुझे समझ नहीं आ रहा। इस पर आकाश ने बताना शुरू किया कि मैं जानता था तुम अपने मायके के लिए खुद को भी गिरवी रख सकती हो, बस मैंने ये खेल खेला है। मैं वो सारा सामान राधा के यहाँ दे आया हूँ और राधा से कह दिया कि ये सब सामान तेरी भाभी ने भिजवाया है।
राधा ने तुझे, मुझे तेरे बारे में कुछ नहीं बताया, उल्टा तेरी तारीफ़ ही कर रही थी। ऐसी होती हैं बहनें। फिर न जाने क्यों तुम जैसी भाभियों को क्यों लगता है कि वो तुम्हें लूटने आई हैं। और रही बात जो तुमने मुझे कसम दी थी तो सुनो, तुम दो बेटियों की कसम देकर मुझे मेरी पहली बेटी से मिलने और मदद करने से, उसकी मदद करने से नहीं रोक सकती। और हाँ मैं जा रहा हूँ। वहाँ से मैं खुद अपनी बहन का हालचाल ले लूँगा। तुम्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रजनी सिर झुकाए अपनी गलतियों का पछतावा करती रही और आकाश अपनी बेटियों को गले लगाकर शहर की तरफ़ चल दिया। समाप्त। कहानी अगर आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मुझे स्पॉटिफाई पर भी फॉलो करें।